अस्सलाम वालेकुम guys, KZ Gaming is here again with a new video of PUBG Mobile. Hope के सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि A1 royal pass जो है वो आने वाला है, उससे related group purchase perk PUBG mobile ने गेम के अंदर रिलीज कर दिया है। उसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल से बात कर लेते हैं कि उसके अंदर हमने क्या करना है, कि हमने दोबारा से बंदों को अपॉइंट करना है उसके अंदर, या दोबारा से कुछ न्यू रूल्स आ गए इसके अंदर, तो उसके बारे में कंप्लीट डिटेल से बात करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो काइंडली चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सिंपली आपने अपने इवेंट्स में चले जाना। इवेंट्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको group purchase perks देखने को मिल जाएगा। आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने इवेंट के अंदर आ जाना है। यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा रूल्स देखने को मिल जाएंगे जो कि रिलेटेड है pre order royal pass A one से रिलेटेड। तो सबसे पहला जो है वो लेवल अपग्रेड आपको देखने को मिल जाएगा लेवल हंड्रेड तक। उसके बाद ड्यूरेशन अपग्रेड आपको एट वीक्स देखने को मिल जाएगी और रिवार्ड सुपर अपग्रेड, तो इसके अंदर आपको अपग्रेडेबल आउटफिट्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रॉयल पास होने वाला है। हम इसको प्री ऑर्डर करते हैं। तो प्री ऑर्डर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एक सेवन ट्वेंटी यूसी का और एक नाइनटीन ट्वेंटी यूसी का जो है आपकी जो वेलोक्रिप्टर उसके अंदर रैप्टर की स्किन, उसके अंदर आपको सेवन ट्वेंटी यूसी के अंदर आपको फिफ्टीन डेज के लिए एक टाइम लिमिटेड देखने को मिल जाएगी। और जो आपका एलिट प्लस पास है उसके अंदर आपको ये परमानेंट स्किन देखने को मिल जाएगी। तो इसके अंदर सिर्फ यही चेंजेस है। अब बात करते हैं थ्री हंड्रेड यूसी की। तो थ्री हंड्रेड यूसी वाला आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलेगा। ये सिर्फ group purchase perks का प्री ऑर्डर है, तो इसके अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपके पास ये वाउचर है तो आप वाउचर यूज़ करके इसको परचेज कर सकते हैं, लेकिन आपको सेवन ट्वेंटी यूसी स्पेंड करना पड़ेंगे। तो उसके बाद आपने इसको प्री ऑर्डर करने के लिए प्री ऑर्डर जो आप अपनी मर्जी से करना चाहते हैं, सेवन ट्वेंटी वाला, नाइनटी ट्वेंटी वाला, आपको उसी पे आप ही डिपेंड है। उसके बाद आपको नीचे सिक्सटी यूसी का एक वाउचर भी दिया जाएगा, तो आप उसको वाउचर को यूज़ करके जो है सिक्सटी यूसी कम करवा सकते हैं और इस रॉयल पास को प्री ऑर्डर कर सकते हैं। प्री ऑर्डर जब आप कर देंगे तो प्री ऑर्डर करने के बाद यहाँ पे आपको काउंटडाउन दे दिया जाएगा, परचेज दे दिया जाएगा। सेवन डे के बाद यहाँ से आप अपना जो कार्ड है वो कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, जब आप परचेज कर लेंगे तो यहाँ पे ऊपर कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा आ जाएगा और ये कार्ड आपको कब मिलेगा, जब आप वर्जन टू पॉइंट फाइव की सिक्स की अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद आपको ये स्किन आपके जो है मेल बॉक्स में आ जाएगी, रैप्टर की स्किन। तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। और ये एक बात इससे रिलेटेड मैं बता दूं कि ये इवेंट छः जून तक चलेगा, मतलब कि छः जून तक ये इवेंट रहेगा। लेकिन जो आप परचेज़ कर सकते हैं इस कार्ड को वो बीस तारीख बीस मई के बाद इसको परचेज़ नहीं कर सकते। तो आपको बीस मई से पहले पहले इसको परचेज़ करना पड़ेगा ताकि आप इसमें जो यूसी का आपको डिस्काउंट मिल रहा है वो ले सकें। पहले इसके अंदर ये रूल होता था कि जब भी आप कोई भी जो अपना group purchase perks या ज्वाइन करते थे या क्रिएट करते थे तो आपको टेन या ट्वेंटी यूसी एक्स्ट्रा मिल जाते थे और साथ में आपको डिस्काउंट भी काफ़ी ज़्यादा मिलता था। मतलब कि आपको थ्री सिक्सटी यूसी का वाउचर जो रॉयल पास था वो आपको थ्री हंड्रेड यूसी में मिल जाता था। तो अभी थोड़े से चेंजेस, काफ़ी ज़्यादा रूल्स चेंज हो चुके हैं। एक्स्ट्रा यूसी तो अब आपको नहीं मिलने वाले और ना ही आपको प्लेयर्स को इसके अंदर अपॉइंट करना है। सिंपली आपने प्री ऑर्डर करना है और आपका जो ए स्टार ए वन का रॉयल पास है वो आपके पास आ जाएगा। तो रिवॉर्ड्स की बात कर लेते हैं। रिवॉर्ड्स में जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपको एक परमानेंट मिथिक आउटफिट देखने को मिलेगा लेवल हंड्रेड पे, जो कि अपना आप उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, डिफरेंट कलर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको मटेरियल चाहिए होंगे।
आउटफिट मटेरियल्स, तो वो मटेरियल आपको देखने को मिलेंगे रॉयल पास रिवॉर्ड के अंदर, मिशन रिवॉर्ड के अंदर, सीजर रिवॉर्ड्स के अंदर आपको वो देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा रिवॉर्ड इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। आपको बाइक की स्किन देखने को मिलेगी, आपको जो है परमानेंट जो मशेटे की स्किन है, जो कि अपग्रेडेबल स्किन है, आप उसको अपग्रेड भी कर सकते हैं, वो भी आपको रॉयल पास के अंदर देखने को मिलेगी। तो जो A1 का रॉयल पास होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर रिवॉर्ड्स भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग है। तो मिथिक भी आपको देखने को मिल रहे हैं, ऑलमोस्ट 3 या 2 मिथिक्स हैं इसके अंदर, होप सो मुझे इतना याद नहीं है, लेकिन आप मुझे कमेंट में लाजमी बता दें।
group purchase perks से रिलेटेड सिर्फ इतना ही। और अब हम बात कर लेते हैं अपडेट से रिलेटेड कि 2.6 की अपडेट आपको कब अपने मोबाइल के अंदर देखने को मिल सकती है। तो 2.6 की अपडेट ऑलमोस्ट 16 मई से रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगी। 16 मई से आपका जो ग्लोबल वर्जन है वो रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और 18 पे ये आपके जो आपकी जो ऑफिशियल है वेबसाइट PUBG Mobile की वहाँ पे आ जाएगा, या PUBG Mobile के डिस्कॉर्ड सर्वर पे इसकी लिंक आपको देखने को मिल जाएगी। अगर किसी को वो अपडेट नहीं मिलती तो वो डायरेक्ट PUBG Mobile की वेबसाइट से 18 तारीख को कर सकता है। 16 तारीख से अपडेट रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगी एंड्रॉयड पे और 18 को ये कंप्लीट हो जाएगी। अगर हम iOS की बात करें तो iOS की जो अपडेट है वो अठारह जो अठारह मई को ही आएगी, उससे पहले ये iOS की अपडेट 2.6 वर्जन की आपको नहीं देखने को मिलेगी। उसके बाद अगर हम बात कर लें वियतनाम वर्जन की, तो वियतनाम वर्जन की जो अपडेट है वो आपको देखने को मिल जाएगी 16 मई को। 16 मई को जो सबसे पहले अपडेट आएगी वो आपको वियतनाम वर्जन की देखने को मिल जाएगी। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं के आर वर्जन की, तो के आर वर्जन में भी अपडेट आपको 16 से 18 के दरमियान देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से जब भी ये अपडेट आएगी तो आप अपने प्ले स्टोर से इसको अपडेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास प्ले स्टोर पे अपडेट नहीं आती तो सिंपली आप PUBG Mobile की वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, या PUBG Mobile के जो डिस्कॉर्ड सर्वर है वहाँ पे आपको इसकी लिंक देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जो अपना वर्जन है उसको अपडेट कर सकते हैं।